स्टार प्लस पर टेलीकास्ट होने वाले सीरियल yeh rishta kya kehlata hai में अभिमन्यु और अक्षरा दोनों का गृह प्रवेश हो चुका है। दोनों की पहली तीज भी आने वाली है, जिसको लेकर घर में सब बहुत ज़्यादा खुश हैं। वेल, जहां दोनों के गृह प्रवेश के बाद आनंद अब ये डिसाइड करता है कि उन्हें फिर से हॉस्पिटल जाना होगा, क्योंकि अब उन्हें हॉस्पिटल की देखभाल करनी है। अभिमन्यु भी कहता है कि वो भी चलेगा, लेकिन बड़े ताऊजी से मना कर देते हैं कि वो नहीं जाएगा। हॉस्पिटल में बाकी सब लोग हैं, पार्थ और नील भी साथ आ रहे हैं। इतना ही नहीं, अब वंश भैया भी कहेंगे कि वो और कायरव भी हॉस्पिटल जाएंगे ताकि वो उन लोगों की हेल्प करा सके। ऐसे में अभी और अक्षु दोनों को एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने का मौका मिलने वाला है। अक्षरा जाएगी जब अपने कमरे में अपनी पुरानी यादों को याद करेगी और इमोशनल होगी। दोनों ही एक दूसरे के करीब होंगे, एक दूसरे से माफ़ी मांग रहे होंगे कि वो कितने बड़े बेवकूफ़ हैं कि छोटी सी बात पर एक दूसरे से दूर होकर बैठ गए थे। लेकिन आखिरकार दोनों के बीच की दूरियां खत्म हुई, दोनों के बीच होने वाला है खूब सारा रोमांस। वहीं इसी के साथ आप देखेंगे तीज का दिन आएगा और अक्षु अलार्म से पहले ही जाग जाएगी और सोचेगी कि अच्छा है पहले ही उसकी आंखें खुल गई, नहीं तो अभिमन्यु भी साथ साथ उठ जाता। अब अक्षु अब व्रत से पहले सरगी लेने के लिए अक्षु आएगी। वो काफ़ी परेशान होगी कि वो अकेले खाना कैसे खाए, लेकिन तभी वहाँ पर अभी आएगा और कहेगा कि अब वो भी उसके साथ खाना खाएगा। तब तक हॉस्पिटल से बाकी सभी आ जाएंगे और अब एक साथ बैठकर सब खाना खाने वाले हैं। लेकिन इन सब के बावजूद भी हर्षवर्धन का रवैया नहीं बदला है मंजरी के लिए, जो एक बार फिर से मंजरी को ऑर्डर करते हुए नजर आएगा कि उसके लिए वो चाय लेकर आए और मीठे का ख्याल रखे, क्योंकि वो नहीं चाहता कि उसे बीमारियां लग जाए। ये बातें सुनकर अभिमन्यु को आने वाला है बहुत ही ज़्यादा गुस्सा, जो अपनी माँ को समझाते हुए नजर आएगा कि उन्हें कुछ तो करना ही होगा, क्योंकि दोनों के बीच कोई रिश्ता नहीं है, कोई समझदारी नहीं है। एक और जहां ये सब होगा तो दूसरी तरफ आप देखेंगे खूब नाच गाना, क्योंकि अब तीज सेलिब्रेट किया जाएगा। ऐसे में अक्षु डांस करते हुए नजर आएगी और सब उसे देखकर होंगे बहुत ही ज़्यादा खुश। यानी शो का अपकमिंग ट्रैक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है तीज के इस त्यौहार के साथ, तो बिल्कुल भी ना करें मिस और देखते रहिए स्टार प्लस पर yeh rishta kya kehlata hai.